हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the multiplicative inverse of each of the following. मुझे क्या निकालना, multiplicative inverse निकालना इन नंबर्स का। भाई multiplicative inverse क्या होता है, जैसे थ्री अपॉन फाइव है, मैं इस नंबर को किससे मल्टीप्लाई करूं कि मुझे आंसर कितना आ जाए, किस नंबर से इसको मल्टीप्लाई करूं कि मेरा आंसर कितना हो जाए, वन हो जाए। मुझे थ्री अपॉन फाइव को किससे मल्टीप्लाई करूं कि मेरा वन आ जाए, तो भाई थ्री अपॉन फाइव को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा फाइव अपॉन थ्री से, तब जाके हमारा वन आएगा। ठीक है, तो इसको रेसिप्रोकल कर देंगे, फाइव से फाइव कट गया और थ्री से थ्री कट गया, हमारा आंसर वन आ गया। तो इट मीन्स क्या हुआ, मुझे देखना multiple inverse का मतलब होता है कि मैं इस नंबर को जो फ्रैक्शन हमें दिया है उस फ्रैक्शन को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि आंसर हमारा वन हो जाए। तो मैं किससे करूँ इसको, भाई फाइव अपॉन थ्री से करूँगा तब जाके मेरा वन आएगा। ऐसे मेरा देखो नाइन अपॉन सिक्सटीन को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं, भाई सिक्सटीन अपॉन नाइन से करना पड़ेगा। सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन और नाइन वन जा नाइन, नाइन वन जा नाइन, एक वन आ जाएगा। तो इसको किससे करना पड़ेगा, सिक्सटीन अपॉन नाइन से। ओके, इसके हमें रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। अब टेन अपॉन नाइनटीन तो क्या आ जाएगा भाई, नाइनटीन अपॉन टेन से करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा, देखो टेन अपॉन नाइनटीन और <clears throat> मल्टीपल इन्वर्स से होता है कि मतलब हमारा आंसर वन आना चाहिए। किससे मल्टीप्लाई करें भाई, नाइनटीन अपॉन टेन से करना पड़ेगा। ये कट रहा, ये कट रहा, तब जाके वन आ रहा। ओके, ट्वेल्व अपॉन सेवन तो सेवन अपॉन ट्वेल्व से करना पड़ेगा भाई। किससे करना पड़ेगा, इसका रेसिप्रोकल जो नंबर आएगा उससे हमें इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टीन भाई, तो थर्टीन अपॉन ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टीन है, किससे मल्टीप्लाई करें, ट्वेंटी फोर अपॉन थर्टीन से, इससे कट जाएगा, इससे कट जाएगा, हमारा आंसर वन आ जाएगा। ओके, अब तो सेवन सिक्स जा सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन और सिक्स कितना हो जाएगा हमारा ट्वेंटी, ट्वेंटी अपॉन सेवन को हम किससे करें तो हमारा आ जाएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी से करेंगे। ओके, फोर्टीन थ्री जा कितना होता है फोर्टी टू और नाइन कितना हो जाएगा फोर्टी टू और नाइन कितना हो जाएगा हमारा फिफ्टी वन अपॉन फोर्टीन। किससे करेंगे इसको, फोर्टीन अपॉन फिफ्टी वन से करेंगे। ओके।